स्वागत है स्टूडेंट, यहाँ पे क्वेश्चन दिया हुआ है कि a particle is projected with a velocity of 30 metre per second at an angle theta naught. देखो, मान लो कि ये एक्स एक्सिस है और ये वाई एक्सिस है और एक पार्टिकल को 30 मीटर पर सेकेंड से फेंक दिया गया है थीटा नॉट के एंगल पे, तो ये कुछ इस तरह से projectile motion करेगा। ठीक है, यहाँ पे आपको ये भी बताया गया है कि जो TAN थीटा नॉट है वो है थ्री बाई फोर के बराबर, ये क्वेश्चन में लिखा हुआ है। Tan theta naught, uh, three by four है, इसका मतलब कि ये वाला साइड थ्री है और ये फोर है और ये फाइव है। ठीक है, तो ये तब होता है जब थीटा आपका थर्टी सेवन डिग्री होता है। क्लियर है, ये हमको यहाँ से सारा कुछ ये पता चल गया। बोल रहा है कि एक सेकेंड के बाद जो पार्टिकल है वो एंगल थीटा के साथ horizontal में मूव कर रहा है, तो आप TAN थीटा का वैल्यू बताइए। तो मान लो कि पार्टिकल एक सेकेंड के बाद यहाँ पहुँच गया और इसका वेलोसिटी है v, तो बोल रहा है कि एक सेकेंड के बाद जब पार्टिकल यहाँ पहुँच गया तो ये horizontal डायरेक्शन के साथ, ये जो horizontal डायरेक्शन है इसके साथ ये थीटा एंगल बना रहा है, इसके साथ ये थीटा एंगल बना रहा है। तो आप बताइए कि TAN थीटा का वैल्यू कितना होगा। तो थीटा पहले निकालना पड़ेगा। तो इसका तरीका ये है कि आप यहाँ पर v का x कंपोनेंट, मतलब v का वेलोसिटी का जो इधर का कंपोनेंट होगा वो क्या होगा, v cos थीटा होगा, और उसी वेलोसिटी का जो इस तरफ का कंपोनेंट होगा वो कितना होगा, तो v sin थीटा होगा। ठीक है, समझ रहे हो। तो v cos थीटा और v sin थीटा इस तरह से इसका कंपोनेंट होगा। जब आप इनिशियल वेलोसिटी u से प्रोजेक्ट किए थे तो उस टाइम भी u का कंपोनेंट इस तरफ कितना होगा, u cos थीटा नॉट, और u का कंपोनेंट इस तरफ कितना होगा, तो u sin थीटा नॉट, है ना। तो ये तो इजीली निकाला जा सकता है कि u का वैल्यू थर्टी है और cos थीटा नॉट का वैल्यू cos थर्टी सेवन है, तो cos थर्टी सेवन हो जाएगा बेस बाई हाइपोटेनस, जो कि फोर बाई फाइव लिख देंगे। तो ये कटेगा पाँच से छः बार में, तो छः चौके चौबीस मीटर पर सेकेंड। ठीक है, और अगर इधर वाला कंपोनेंट निकालना चाहते तो u sin थीटा लिखेंगे। तो देखो u का वैल्यू थर्टी है और sin थर्टी सेवन हो जाएगा थ्री बाई फाइव, तो फाइव इंटू सिक्स करोगे और छः इंटू तीन अट्ठारह हो जाएगा। तो x और y कंपोनेंट तो मेरा पता है कि एक चौबीस होगा एक अट्ठारह होगा, और एक सेकेंड बाद पार्टिकल यहाँ पहुँच चुका है तो इसका भी दो कंपोनेंट होगा, v cos थीटा और v sin थीटा। देखो v cos थीटा तो चेंज होता नहीं है, जितना है उतना ही रहेगा, वो चेंज नहीं होता है, क्योंकि horizontal डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन कोई भी फोर्स तो नहीं होता ना। V cos थीटा जितना शुरू में था, कितना था चौबीस, अभी भी उतना ही रहेगा।
लेकिन v sine theta पहले 18 था, अब 18 नहीं रहेगा बल्कि घट जाएगा। एक सेकेंड बाद कितना हो जाएगा वो निकालने के लिए हम ये फॉर्मूला लगा लेंगे, v बराबर u प्लस ए टी वाला, मतलब कि y कंपोनेंट के लिए, है ना, y डायरेक्शन के लिए ये हम लगाएंगे। तो y डायरेक्शन का वेलोसिटी, u डायरेक्शन का वेलोसिटी कितना था 18, g का value minus ten into time एक सेकेंड, तो 18 माइनस दस कितना हो जाएगा 8 मीटर पर सेकेंड। तो कहने का अर्थ ये हुआ कि जो वर्टिकल का वेलोसिटी 18 मीटर पर सेकेंड था वो एक सेकेंड के बाद घट करके 8 मीटर पर सेकेंड हो जाएगा। क्लियर है? तो हमको ये पता चल गया कि इस तरफ v cos theta जो 24 था और अभी भी 24 है, और इस तरफ का वेलोसिटी जो कि v sin theta पहले 18 था, 10 घट गया और 8 हो गया वो। तो हमको क्या चाहिए था, हमको इस थीटा का वैल्यू चाहिए था, ठीक है ना। तो इसके लिए हम कर सकते हैं परपेंडिकुलर बाई बेस, परपेंडिकुलर की तरफ 8 है और बेस की तरफ 24 है, सो इसको हम लिख सकते हैं tan theta equal to perpendicular 8 और बेस 24, चार दूनी आठ, चार इंटू छः, ये हो जाएगा one by three. So tan theta का वैल्यू हो जाएगा आठ तीन चौबीस, डायरेक्ट कर सकते थे, तो वन बाई थ्री जो है tan theta का वैल्यू फाइनल आंसर आएगा। आई होप आप ये मेथड समझ पाए होंगे। Thank you so much for watching.